सब तक क्वालिटी और अफोर्डेबल स्वास्थ्य सुविधाओं की पहुंच हो, इस सोच के साथ 2014 से पहले के जीर्ण शीर्ण चिकित्सा ढांचे की स्थिति में सुधार और 21वीं सदी के भारत के लिए आधुनिक हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर के निर्माण के लिए माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra modi जी के दूरदर्शी नेतृत्व तथा कुशल मार्गदर्शन में आज देश तेजी से अग्रसर है। आज 1.5 लाख हेल्थ एंड वेलनेस केंद्रों के माध्यम से सबको अच्छी और मुफ्त स्वास्थ्य सेवाएं उनके घरों के पास मिल रही हैं। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना से गरीबों को सालाना 5 लाख रुपए तक का मुफ्त उपचार मिल रहा है और Jan Aushadhi केंद्रों से मिल रही हैं सस्ती और अच्छी दवाइयाँ। 24 करोड़ से अधिक डिजिटल स्वास्थ्य आईडी जारी किए गए हैं। सदी की सबसे बड़ी महामारी के खिलाफ देश ने दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान चलाया। पिछले 8 वर्षों में मेडिकल कॉलेजों की संख्या 387 से बढ़कर लगभग 650 हो गई है। मेडिकल कॉलेजों में सीटें 82,000 से बढ़कर 1,50,000 से अधिक हो गई हैं। 2014 में 8 एम्स की तुलना में अब 23 एम्स हैं। राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग के गठन से स्वास्थ्य क्षेत्र में बड़ा सुधार हुआ है। आज़ादी के इस अमृतकाल में एक सशक्त हेल्थ केयर सिस्टम विकसित करने की दिशा में देश तेजी से आगे बढ़ रहा है। इसी कड़ी में हिमाचल प्रदेश और आसपास के लोगों के लिए गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं सुनिश्चित करने के लक्ष्य के साथ 247 एकड़ क्षेत्र में 1471 करोड़ की लागत से AIIMS Bilaspur की स्थापना की गई है। इसके निर्माण का सीधा लाभ हिमाचल प्रदेश के दुर्गम और पहाड़ी इलाकों के लोगों के साथ साथ पंजाब और हरियाणा के लोगों को भी मिलेगा। 750 बिस्तरों की क्षमता वाले सुपर स्पेशलिटी अस्पताल में कार्डियोलॉजी, न्यूरोलॉजी, न्यूरोसर्जरी, यूरोलॉजी के साथ साथ ओपीडी, आईपीडी, आईसीयू और ओटी सेवाएं भी शामिल हैं। इसके साथ साथ आपातकालीन और ट्रॉमा सेवाएं और एक समर्पित AYUSH ब्लॉक भी है। इसके अलावा एक मेडिकल कॉलेज और एक नर्सिंग कॉलेज, एक प्रशासनिक block, auditorium, library, guest house, mess और डाइनिंग सुविधा, हॉस्टल, खेल और छात्रों, शिक्षकों और कर्मचारियों के लिए आवासीय सुविधाएं भी होंगी। AIIMS Bilaspur देवभूमि हिमाचल के लोगों की मेडिकल संबंधी जरूरतों को पूरा करने में अहम भूमिका निभाएगा। AIIMS Bilaspur की आधारशिला माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra modi जी द्वारा 3 अक्टूबर 2017 को रखी गई थी।
ये एम्स हिमाचल वासियों के लिए तो एक जीवन संजीवनी लेकर के आया है, लेकिन हिमाचल की आर्थिक व्यवस्था के लिए, टूरिज्म को बढ़ाने के लिए ये अस्पताल एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कारण बन सकता है।
और आज वे स्वयं अपने कर कमलों द्वारा इसे राष्ट्र को समर्पित कर रहे हैं। स्वस्थ भारत के निर्माण में AIIMS Bilaspur का भी होगा योगदान। हर जन को मिलेगी बेहतर मेडिकल सुविधा, हर चेहरे पर होगी मुस्कान।